How to use Clubhouse on your PC और Mac. Guys club house की इस वीडियो में बात करते हैं कि आप clubhouse को अपने कंप्यूटर, लैपटॉप या Mac के ऊपर कैसे यूज़ कर सकते हैं। सो, अगर आप clubhouse को अपने Mac, PC या लैपटॉप के ऊपर यूज़ करना चाहते हैं तो आपने इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है। And without wasting any time let's jump into it. So guys club house को अपने लैपटॉप या अपने कंप्यूटर पर यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपने अपने कंप्यूटर या अपने लैपटॉप के अंदर गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। ब्राउज़र ओपन कर लेने के बाद गाइस आपने सिंपली गूगल में जाके सर्च करना है क्लब डेक और फिर आपने इस वेबसाइट को ओपन करना है क्लब डेक डॉट ऐप जो कि क्लब डेक की ऑफिशियल वेबसाइट है। तो मैं इसको ऑलरेडी ओपन कर चुका हूँ गाइस। आपके पास क्लब डेक वेबसाइट कुछ इस तरह दिखाई देगी। And as you can see guys कि यहाँ पर लिखा है club house desktop available on Mac and PC, right. So guys यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं। पहला ऑप्शन है डाउनलोड फॉर Mac और दूसरा ऑप्शन है डाउनलोड फॉर विंडोज़। सो अगर आप विंडोज़ के लिए डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपने डाउनलोड फॉर विंडोज़ के ऊपर क्लिक करना है तो आपके पास डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी। मैं इसको ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ guys. As you can see guys कि मैं इसको डाउनलोड कर चुका हूँ। तो आपके पास इस तरह की सेटअप फाइल डाउनलोड हो जाएगी। डाउनलोड करने के बाद गाइस आपने सिंपली इसके ऊपर राइट क्लिक करना है और आपने इसको रन करना है, मतलब आपने इसको इंस्टॉल करना है अपने कंप्यूटर के अंदर। सो मैं इसको ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका हूँ। इंस्टॉल करने के बाद गाइस आपने सिंपली क्लब डेक एप्लीकेशन को ओपन करना है और ओपन करने के बाद गाइज आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो सबसे पहले गाइज आपने अपने मोबाइल फ़ोन नंबर से लॉगिन करना है। यहाँ पर आपने अपना मोबाइल फ़ोन नंबर टाइप करना है और फिर आपने उस मोबाइल फ़ोन नंबर को वेरीफाई करना है। लेकिन मेक श्योर कि यहाँ पर आपने उस नंबर को पुट करना है जिस नंबर के ऊपर आपने ऑलरेडी अपने मोबाइल डिवाइस के अंदर अकाउंट क्रिएट किया है clubhouse के ऊपर। तो आपने वो नंबर यहाँ पर टाइप करना है। टाइप कर लेने के बाद आपने आ, उसको वेरीफाई करना है, मतलब आपके मोबाइल नंबर के ऊपर एक वेरिफिकेशन कोड आएगा तो आपने उस कोड को यहाँ पर एंटर करना है और एंटर करने के बाद आपका अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। As you can see guys कि मैं अपने अकाउंट को लॉगिन कर चुका हूँ। तो आपने इस तरह अकाउंट को लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद guys as you can see कि यहाँ पर आप रूम भी क्रिएट कर सकते हैं और आप मोबाइल एप्लीकेशन की तरह यहाँ पर clubhouse को यूज़ कर सकते हैं। सो सपोज़ मैं यहाँ पर एक रूम को ज्वाइन कर देता हूँ, join room. And guys as you can see कि मैं रूम को ज्वाइन कर चुका हूँ और यहाँ पर आपको वो सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं जो आपको आपके मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर मिलते हैं। तो आप वो सारे ऑप्शंस यहाँ पर भी यूज़ कर सकते हैं और अगर आप लीव करना चाहते हैं तो आप इसी तरह लीव कर सकते हैं, राइट। सो यहाँ पर आप रूम ज्वाइन कर सकते हैं और आप रूम्स के अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं यूजिंग योर कंप्यूटर, राइट। इसके अलावा गाइस यहाँ पर आपको स्टार्टर रूम का भी ऑप्शन मिलता है। अगर आप अपना रूम क्रिएट करना चाहते हैं तो आपने सिंपली यहाँ पर स्टार्टर रूम के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आप ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, open room, या सोशल रूम या क्लोज्ड रूम। सो यहाँ से आप इसको भी सेलेक्ट कर सकते हैं और फिर आप अपना रूम भी क्रिएट कर सकते हैं। सो गाइज़ यहाँ पर आपको प्रोफाइल का भी ऑप्शन मिलता है। प्रोफाइल के अंदर यहाँ पर आप अपने मोबाइल एप्लीकेशन की तरह अपनी प्रोफाइल को भी एडिट कर सकते हैं। यहाँ पर है एडिट योर बायो। तो यहाँ पर गाइज़ आपको वो सारे फीचर्स, वो सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं जो आपको आपके मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर मिलते हैं। So guys that's it, this is how you can use Clubhouse application on your PC और Mac. आप इसी तरह clubhouse एप्लीकेशन को अपने PC या Mac के ऊपर यूज़ कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही गाइस। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप इस चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज़ चैनल को भी Subscribe कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care and good bye.
Switch.